Hello everyone, good morning to all of you. बच्चे हमारा सेल मेम्ब्रेन कंप्लीट हो गया। सेल मेम्ब्रेन के बाद अब हमने करनी है ऑर्गेनलीज, ठीक है। जैसे कि हमारे पास ये सेल है, सेल के अंदर ऑर्गेनलीज, डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनलीज होती हैं। प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोटिक सेल में मैंने आपको बताया था ऑर्गेनलीज जो living content of the cell जिसको हम कंसिडर करते हैं, ठीक है। जैसे कि ये MITOCHONDRIA है, लाइसोसोम है, गोल्गी बॉडी है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ठीक है। इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनलीज जो हैं हमारे सेल के अंदर प्रेजेंट होती हैं। तो इन सारी ऑर्गेनलीज को हमने डिस्कस करना है। सबसे पहले हम करेंगे किसको, MITOCHONDRIA को, ठीक है। आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा MITOCHONDRIA structure and function. MITOCHONDRIA बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आपके सिलेबस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करें तो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम अपने सेल की बहुत बात करें तो हमारे सेल में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है MITOCHONDRIA, ठीक है। MITOCHONDRIA की बात करते हैं, MITOCHONDRIA जो है इसको power house of the cell consider किया जाता है। क्या कंसिडर किया जाता है? Power house of the cell. Power house of the cell क्यों कंसिडर किया जाता है? क्योंकि ये एटीपी की फॉर्मेशन करने में रोल प्ले करता है। अब एटीपी क्या है? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। जो एनर्जी की फॉर्म है जो हमारे फूड से कन्वर्ट होती है वो बनती है फाइनली एटीपी, जो हमारी बॉडी यूटिलाइज करती है, ठीक है। और वो एटीपी कहाँ बनता है? इनसाइड the MITOCHONDRIA. और इसी के बेसिस पे MITOCHONDRIA को क्या बोला जाता है? Power house of the cell, क्योंकि ये क्या करता है? एनर्जी प्रोड्यूस करता है in the form of ATP. ATP की फुल फॉर्म क्या होगी? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। उसके बाद अगर हम इसकी डिस्कवरी की बात करें, इसको सबसे पहले कॉलिकर ने डिस्कवर किया था 1880 में। कॉलिकर ने 1880 में डिस्कवर किया। Then उसके बाद टर्म जो थी बेंडा ने कॉइन की 1898 में। और उसके बाद बस हाँ यही दो आपने लिखना है। डिस्कवर किसने किया? कॉलिकर ने 1880 में, और टर्म जो थी कॉइन की थी बेंडा ने 1898 में, ठीक है। नीट पॉइंट ऑफ व्यू से ये तो दो चीज़ें थोड़ी इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, इसको आप ध्यान से देख लेना। अब बात करते हैं हम स्ट्रक्चर ऑफ MITOCHONDRIA की। तो स्ट्रक्चर में सबसे पहले हम बात करेंगे शेप की, ठीक है, शेप एंड साइज़ की, then उसके बाद नंबर की। अगर शेप की बात करें तो शेप इसकी काफ़ी वेरिएबल है। कुछ एक में लॉन्ग एंड सिलेंड्रिकल है, कुछ एक में ओवल है, ओवल और स्फेरिकल एक ही होता है अप्रोक्सीमेटली, ठीक है, और कुछ एक में ब्रांच्ड एंड फिलामेंटस है। अब देखो ये डिफरेंट शेप्स आपको दिख रही है ना, ये सिलेंड्रिकल है, ये हमारे पास सर्कुलर या ओवल है, और ये हमारे पास ब्रांच्ड एंड फिलामेंटस है। तो इसकी जो शेप है वो वेरी करती है कहाँ कहाँ से, cylindrical to oval, spherical, branched and filamentous, ठीक है। Then उसके अगर बाद उसके बाद हम साइज़ की बात करें, साइज़ इसका जो सिलेंड्रिकल फॉर्म है, जो कौन सी सिलेंड्रिकल फॉर्म है उसका वन टू फाइव माइक्रोमीटर है, और जो ओवल फॉर्म है उसका टू टू फाइव माइक्रोमीटर है। साइज़ भी वेरिएबल है। उसके बाद नंबर की बात करें तो नंबर कुछ एक ऐसे सेल्स हैं, ये भी डिपेंड करता है डिफरेंट सेल्स पे, ठीक है, डिफरेंट सेल्स पे डिपेंड है। कुछ एक ऐसे सेल्स हैं जिसमें एक दो MITOCHONDRIA होगा, कुछ एक ऐसे हैं जिसमें हंड्रेड्स ऑफ MITOCHONDRIA होंगे, और कुछ एक ऐसे हैं जिसमें थाउजेंड्स ऑफ MITOCHONDRIA हैं, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं few to thousands of MITOCHONDRIA जो हैं वो हो सकते हैं किसी भी सेल में।
अब देखो जैसे मैंने बोला थाउजेंड्स ऑफ MITOCHONDRIA, वो किसमें होंगे, जैसे जर्मिनेटिंग सीड होते हैं ना, जो सीड जर्मिनेट करके अब आगे प्लांटलेट बनाएगा, उस वाले सीड में MITOCHONDRIA का नंबर ज़्यादा होगा, क्योंकि उसमें जर्मिनेट करके उसने प्लांटलेट बनाना है, ठीक है, तो उसको ज़रूरत ज़्यादा होती है, तो उस टाइम पे यहाँ पे MITOCHONDRIA का नंबर इंक्रीज़ हो जाता है, ठीक है। तो कुछ एक ऐसे सेल्स हैं जिनमें बहुत फ्यू होते हैं, जैसे हमारे अगर आरबीसीज की बात करें, आरबीसीज होते हैं ना, आपने पढ़ा ही होगा या नहीं पढ़ा अगर, तो हमारे जो आरबीसीज होते हैं, हमारे ब्लड का जो कंपोनेंट है, इसका एक फीचर क्या होता है, इसमें सारी की सारी सेल ऑर्गेनलीज होती हैं at the time of formation, but after maturity सारी की सारी सेल ऑर्गेनलीज डिग्रेड कर जाती हैं, ठीक है, सेल ऑर्गेनलीज खत्म हो जाती हैं। तो फिर जब मैच्योर होना शुरू हो जाएगा आरबीसीज, तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएँगे, जो ज़्यादा MITOCHONDRIA थे वो फ्यू में आ जाएँगे और फ्यू से टोटली एब्सेंट हो जाएँगे, ठीक है। तो ये नंबर की बात आई। अब हम बात करते हैं अल्ट्रा structure की। इसका जो structure विजिबल है, यहाँ पे थोड़ा ये पेन से थोड़ा अलग सा हो गया है, एक सेकेंड इसको मैं कलर चेंज कर लेती हूँ। हाँ, इसमें देख लेते हैं, उसमें थोड़ा मिक्सिंग सी हो रही थी। चलो अब अगर structure की बात करें, पहले हम डायग्राम पे आते हैं। ये देखो, ये इसकी बाहर की मेम्ब्रेन है, ये इसकी अंदर की मेम्ब्रेन है। तो मतलब हमारे पास जो MITOCHONDRIA है डबल मेम्ब्रेन structure है। सबसे पहली बात, डबल मेम्ब्रेन structure मतलब दो मेम्ब्रेन से मिलके बना हुआ है। ये आपको ये जो बाहर दो दिख रहे हैं ये एक ही है, इसको आप यहाँ से फिल कर सकते हो, इसको आप पूरा शेड में फिल कर सकते हो, ठीक है। ये हमारे पास एक ही मेम्ब्रेन है। ये बाहर वाली आउटर मेम्ब्रेन, जो इनर वाली जो फोल्डिंग्स शो कर रही है उसको हम क्या बोलते हैं, इनर मेम्ब्रेन, ठीक है। अब मैं आगे बताऊँगी इन दोनों में डिफरेंस क्या है, अभी जस्ट आप याद रखो, structure को अभी हम देख रहे हैं, ठीक है। आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन, इनर मेम्ब्रेन का स्पेशल फीचर है वो फोल्डिंग्स शो करता है, डिफरेंट टाइप की फोल्डिंग्स शो करेगा, ये देखो जो दिख रही हैं। और इन फोल्डिंग्स को क्या बोला जाता है, क्रिस्टे। जो ये फोल्डिंग्स है ना, इन फोल्डिंग्स को हम क्या बोलते हैं, क्रिस्टे। और इन फोल्डिंग्स के ऊपर होते हैं ऑक्सीजोम्स। ये जो दिख रहे हैं ना नॉब लाइक structure दिख रहे हैं आपको, इन क्रिस्टे के ऊपर, ब्रांच्ड क्रिस्टे के ऊपर दिख रहे हैं, इनको बोला जाता है ऑक्सीजोम्स। ऑक्सीजोम्स पे बाद में आते हैं। उसके बाद <clears throat> जो MITOCHONDRIA का अंदर का साइटोप्लाज्म है, जो पूरा कंटेंट है, उसको बोलते हैं मैट्रिक्स। पूरे कंटेंट को हम क्या बोलेंगे, मैट्रिक्स। और मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ, हमारी बॉडी में MITOCHONDRIA एक ऐसी ऑर्गेनेली है जिसके पास खुद का डीएनए होता है, ठीक है। MITOCHONDRIA और एक हमारे पास कौन सी होती है, प्लास्टिड। ये दो ऐसी ऑर्गेनेलीज हैं जिनमें अपना माइटो अपना डीएनए होता है, ठीक है। ऐसी ऑर्गेनेली जिसमें अपना डीएनए होता है। बाकी हमारी ऑर्गेनेलीज जो हैं उनमें खुद का डीएनए नहीं होता, ठीक है। MITOCHONDRIA का ये स्पेशल फीचर है कि इसके पास खुद का डीएनए होता है। और आपको पता है, आ, हम ना कभी कभार बोलते हैं मैटरनल इनहेरिटेंस, मतलब मदर से स्पेशल करेक्टर्स जो हैं जो फादर से ट्रांसफ़र नहीं होते, स्पेशली मदर से होते हैं, वो किसके थ्रू होते हैं, MITOCHONDRIA के थ्रू होते हैं, ठीक है। तो MITOCHONDRIA एक ऐसी ऑर्गेनेली होती है जिसके पास खुद का डीएनए है। डीएनए है, राइबोसोम्स हैं, राइबोसोम्स तो खैर नॉर्मल है, डीएनए इसका स्पेशल है। उसके बाद इसमें ग्रेन्यूल्स वगैरह हैं, पूरा मैट्रिक्स है। बाकी चीज़ें थोड़ी सारी माइनर हैं, आपने दो चीज़ें याद रखनी है, एक तो क्या डबल मेम्ब्रेन structure है, इनर वाली मेम्ब्रेन मॉडिफिकेशंस या फोल्डिंग शो करती है, ठीक है, उसके बाद इसके खुद का डीएनए है, ठीक है। फर्दर इसके structure की डिस्क्रिप्शन बाद में करते हैं। अब ये देखो मैंने क्या शो किया है, ये एक क्रिस्टा शो किया हुआ है, एक क्रिस्टा है हमारे पास और उसके ऊपर ऑक्सीजोम्स लगे हुए हैं। इस इस वाली अरेंजमेंट में ऑक्सीजोम्स रहते हैं। अब ये एक ऑक्सीजोम है, जो ऑक्सीजोम है ना, ये मेन क्या काम करता है, यही जो है इसमें पावर जनरेट होती है। पावर जनरेट का मतलब एटीपी की फॉर्मेशन होती है। जो ये ऑक्सीजोम है, थोड़ा मैं नीचे अलग से बना लेती हूँ, हम्म, ये ऑक्सीजोम जो है इसको बोला जाता है एफ वन कम्प्लेक्स, इसको बोला जाता है एफ ज़ीरो कम्प्लेक्स, ठीक है। ऑक्सीजोम को F zero, F F zero to F one complex भी बोला जाता है। इस वाले पोर्शन में एंजाइम है एटीपीएज, जो एटीपी की फॉर्मेशन करता है, ठीक है। एटीपी की फॉर्मेशन कहाँ होती है? ऑक्सीजोम के एफ वन कम्प्लेक्स में, ठीक है। अब यहाँ पे होगी फॉर्मेशन, एटीपी की फॉर्मेशन हो चुकी है। अब यहाँ से एटीपी मूव करके जाएगा क्रिस्टा में। अच्छा, क्रिस्टा कहाँ पे अटैच है? क्रिस्टा इनसाइड the MITOCHONDRIA है, इनसाइड the mitochondrial matrix, तो यहाँ पे एटीपी मूव करके चला जाएगा और फिर जहाँ ज़रूरत होगी वहाँ एटीपी यूटिलाइज हो जाएगा, ठीक है। ये एक इसका ओवरव्यू है structure का। अब हम बात करते हैं MITOCHONDRIA की फर्दर डिस्क्रिप्शन की। दो मेम्ब्रेन्स है, मैंने जैसे आपको बताया, दोनों मेम्ब्रेन्स में मैंने आपको बताया था कि डिफरेंस की बात हम करेंगे। अभी फ़िलहाल दो मेम्ब्रेन है, एक आउटर है एक इनर है, ये तो आपने अभी देख लिया। अब दोनों में डिफरेंस क्या है? आउटर वाली है परमिएबल, इनर वाली है सेमी परमिएबल। इसका मतलब क्या हो गया, जो आउटर मेम्ब्रेन है वो सारी चीज़ों को पास होने देती है, कुछ भी वाटर सॉल्यूबल है, फैट सॉल्यूबल है या कुछ भी जो है उसको पास होने देती है, कोई रुकावट नहीं करती, ठीक है, आउटर मेम्ब्रेन। लेकिन जो इनर वाली मेम्ब्रेन है, ठीक है, जो कौन सी है, ये इनर वाली मेम्ब्रेन आ जाएगी, दूसरा सेम कलर हो गया, हाँ, ये जो इनर मेम्ब्रेन है ये सेमी परमिएबल है। सेमी परमिएबल का मतलब सेलेक्टेड मटेरियल को पास होने देगी, ठीक है, सारा का सारा मटेरियल इसके अंदर पास नहीं हो जाएगा, कुछ एक सेलेक्टेड मटेरियल को ही पास होने देगी। अब ये फीचर परमिएबल और सेमी परमिएबल फीचर किस वजह से है ये देख लेते हैं। देखो परमिएबल और सेमी परमिएबल फीचर इनमें स्पेशल प्रोटीन्स की वजह से है, जो इनकी जो जैसे ये मेम्ब्रेन्स है ना, इन मेम्ब्रेन्स में जो पर्टिकुलर प्रोटीन्स हैं, जैसे मैंने कल आपको प्लाज्मा मेम्ब्रेन में प्रोटीन्स बताई थी ना, एक्सट्रिंसिक और इंट्रिंसिक, ठीक है, उन प्रोटीन्स की वेरिएशन की वजह से इनका नेचर जो है वेरी करता है। अब जैसे आउटर मेम्ब्रेन है, इसमें प्रोटीन है पोरिन प्रोटीन, पोरिन प्रोटीन जो फ्रीली चैनल बनाती है, जो भी आ रहा है आ जाओ आ जाओ, ठीक है। लेकिन जो इनर मेम्ब्रेन है उसमें स्पेशल प्रोटीन है परमिएज, जो हर किसी को एंटर नहीं होने देती, अगर कोई पहचान का है उसी को आने देगी, अदरवाइज हर किसी को एंटर नहीं होने देती, ठीक है। खैर पहचान का तो मैंने ऐसे बोल दिया, एक्चुअल में होता है वाटर सॉल्युबल और फैट सॉल्युबल, उसके अकॉर्डिंगली पास होने देती है, अदरवाइज हर चीज़ को पास नहीं होने देती, ठीक है। तो ये दो चीज़ें आपने स्पेशली याद रखनी है। क्या याद रखनी है? आउटर मेम्ब्रेन में पोरिन प्रोटीन है जो हर चीज़ को अलो कर देती है, लेकिन इनर मेम्ब्रेन में परमिएज है जो स्पेसिफिक मटीरियल को अलो करता है, हर चीज़ को अलो नहीं करता, ठीक है। समझ आ गया इतना।
अब हम बात करते हैं क्रिस्टा। क्रिस्टा क्या है ये आपको पता है, MITOCHONDRIA में जो इस तरह से मॉडिफिकेशंस हैं इनर मेम्ब्रेन ने शो की हैं वो हमारे पास क्रिस्टा हैं। क्रिस्टा किस तरह के होते हैं, इलोंगेटेड मतलब लंबे लंबे होते हैं, सर्कुलर गोल भी हो सकते हैं, जिग जैग शेप के भी हो सकते हैं। और ये करते क्या है, माइटोकॉन्ड्रियल, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स को डिफरेंट चैम्बर्स में डिवाइड कर देते हैं। जैसे ये देखो, ये देखो चैम्बर्स बने हुए ना, ये चैम्बर अलग से बना हुआ है, ये चैम्बर अलग से बना हुआ है, ये चैम्बर बना हुआ है, ये चैम्बर बना हुआ है। किसने चैम्बर बनाए, क्रिस्टा ने, ठीक है। तो क्रिस्टा क्या करता है, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स को डिफरेंट चैम्बर्स में डिवाइड कर देता है। और क्रिस्टा क्या क्या काम होता है, क्रिस्टा के ऊपर ऑक्सीजोम्स होते हैं, ऑक्सीजोम में एटीपी की फॉर्मेशन होती है, ठीक है। ऑक्सीजोम की बात करें, ऑक्सीजोम मैंने अभी आपको जैसे बताया था, ये डायग्राम फिर से बनाई हुई है, ये देखो ऑक्सीजोम की डायग्राम बनी हुई है। ऑक्सीजोम लॉलीपॉप शेप होते हैं, लॉलीपॉप तो हर किसी ने खाई हुआ है, देखो ये लॉलीपॉप दिख रहा है, ठीक है, लॉलीपॉप शेप, अ, की तरह होता है और अरेंज्ड होता है क्रिस्टा के ऊपर। किसके ऊपर, क्रिस्टा के ऊपर अरेंज होता है। ये तो आपने देख लिया। अब अगर हम बात करें, इसी को देख के बात करते हैं, मैंने अभी जैसे बताया था कि दो हिस्सों में डिवाइड है, ये इसका हिस्सा हेड बोलते हैं, इसको फुट बोल, बेस बोलते हैं, या फिर मैंने आपको हेड और बेस नहीं बोलता, एफ वन और एफ जीरो कम्प्लेक्स बोला था। हेड को एफ वन बोला जाता है और बेस को एफ जीरो कम्प्लेक्स बोला जाता है, ठीक है। तो इस, उम, हेड वाले कम्प्लेक्स में एटीपी की फॉर्मेशन होती है, मूव करके वो बेस में जाता है, बेस से चला जाएगा क्रिस्टा में, क्रिस्टा से माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में, ठीक है, यही कहानी है इसकी। अब अगर ऑक्सीजोम के नंबर की बात की जाए तो नंबर बहुत वेरी करता है। जैसे मैंने आपको बोला था, अ, सेल में एटीपी, सेल में MITOCHONDRIA का नंबर वेरी करता है, उसी तरह, अ, क्रिस्टे पे ऑक्सीजोम का नंबर वेरी करता है, ठीक है। अब जैसे, अ, सीड जर्मिनेटिंग, अ, जर्मिनेटिंग सीड की बात की थी, उसमें MITOCHONDRIA ज़्यादा थे, ठीक है, तो MITOCHONDRIA के साथ साथ ऑक्सीजोम भी ज़्यादा होंगे क्योंकि एनर्जी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा है और एनर्जी, अ, यूटिलाइज भी ज़्यादा ही होगी, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं मैट्रिक्स की, जो अभी मैंने आपको बताया था MITOCHONDRIA का जो साइटोप्लाज्मिक कंटेंट होता है उसको हम क्या बोलते हैं, मैट्रिक्स, ठीक है। और मैट्रिक्स में क्या क्या होता है, मैट्रिक्स में हमारे पास, मैं इसको थोड़ा छोटा कर लेती हूँ, हाँ, मैट्रिक्स में हमारे पास डीएनए है, मैट्रिक्स में हमारे पास विटामिन्स हैं, प्रोटीन्स हैं, ठीक है। उसके बाद और क्या क्या है, राइबोसोम्स हैं, ठीक है। Then उसके बाद, अ, कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, ये सारी चीज़ें जो एक लिविंग थिंग शो करती हैं, लिविंग नेचर शो करती हैं, लिविंग थिंग नहीं, लिविंग नेचर शो करती हैं, वो सारी चीज़ें प्रेजेंट होती हैं इनसाइड the mitochondrial matrix, ठीक है। ये हो गया। अब हम बात करते हैं function ऑफ MITOCHONDRIA. देखो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको जब शॉर्ट, शॉर्ट में आता है, जस्ट आता है give the functions of MITOCHONDRIA, या मोस्टली पूछते हैं why MITOCHONDRIA is called as power house of the cell. अगर पाँच मार्क्स का पूछ लेना why, uh, MITOCHONDRIA is called power house of the cell, या फिर justify MITOCHONDRIA is called as power house of the cell, तो आपने उसमें स्टार्टिंग में जस्ट लिखना होता है कि MITOCHONDRIA जो एटीपी की प्रोडक्शन करता है, ठीक है, और इसीलिए हम उसको power house of the cell बोलते हैं। एटीपी जो है वो हम यूटिलाइज करते हैं बॉडी की फंक्शनिंग के लिए, और हम एटीपी, अ, पूरी बॉडी में प्रोवाइड किए जाते हैं, तभी उसको हम power house of the cell बोलते हैं। अब पाँच मार्क्स का क्वेश्चन है, अब उसमें हमने क्या करना होता है, MITOCHONDRIA की डिटेल डिस्क्रिप्शन करनी है, structure and function. Just starting आपने चेंज करनी होती है, बाकी आपने पूरा, क्योंकि पाँच मार्क्स का क्वेश्चन है उसमें हम उसको जस्टिफाई तो कर नहीं सकते, मतलब पूरा हम कर नहीं सकते उसी को, हमने structure एंड function करना होता है, ठीक है। अब function की बात करें तो सबसे पहला function है कि हेल्पफुल है सिंथेसिस ऑफ एनर्जी, एटीपी सबसे मेन function, तभी इसको क्या बोलते हैं, power house of the cell बोलते हैं। उसके बाद ये हमें उसके अलावा एटीपी के अलावा और क्या फंक्शंस हैं, अमाइनो एसिड्स प्रोवाइड करता है फॉर प्रोटीन सिंथेसिस, ठीक है। उसके बाद ये क्या करता है, हम इसमें सेवरल आइंस होते हैं जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स को हेल्प करते हैं, ठीक है। Then उसके बाद MITOCHONDRIA जो है एनर्जी देता है अदर ऑर्गेनलीज को। अदर ऑर्गेनलीज जैसे अभी मैंने आपको बताया था ना, गोल्गी बॉडी होती है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ठीक है, राइबोसोम्स हैं, इन सारी ऑर्गेनलीज को क्या करता है, एनर्जी प्रोवाइड करता है, ठीक है। Then उसके बाद <clears throat> matrix में, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में कुछ एक एंजाइम्स हैं जो क्या करते हैं, फैटी एसिड की सिंथेसिस कराते हैं, ठीक है। ये भी MITOCHONDRIA का ही function है। अब लास्ट पे है हमारे पास ओरिजिन ऑफ MITOCHONDRIA, ठीक है, और MITOCHONDRIA कहाँ से बनता है। अब MITOCHONDRIA की जो ओरिजिनेशन होती है इसको बोलते हैं डी नोवो। मतलब क्या हो गया, डी नोवो का मतलब कि MITOCHONDRIA, जैसे ये एक MITOCHONDRIA है, ये एनलार्ज करेगा और डिवाइड करके एग्जिस्टिंग MITOCHONDRIA डिवाइड करेगा और नया MITOCHONDRIA बना देगा, ठीक है। कोई अदर इसमें ज़रूरत नहीं होती, खुद का MITOCHONDRIA डुप्लीकेट होके, मतलब पहले एनलार्ज करेगा, then उसके बाद एनलार्जमेंट के बाद सेंटर से डिवाइड करेगा, दो MITOCHONDRIA हो जाएँगे, ठीक है। तो इस सिंथेसिस को हम क्या बोलते हैं, डी नोवो सिंथेसिस, ठीक है। तो आज हम MITOCHONDRIA ही रखते हैं, MITOCHONDRIA का structure एंड function. कहीं पे भी कंफ्यूजन हुई आप मुझे पूछ सकते हो, ठीक है। Thank you so much.